ठुल्ला भाग चार। मुंबई की बरसात में ठुल्ला अकेला घूम रहा था। उसको देखकर पता नहीं चल पा रहा था कि उसकी आंखों के आंसू है या बरसात का पानी। शायद गरीब के आंसू भी रिया जैसे लोगों को बरसाती पानी ही लगता है। उसको बेचारे को तो ये भी नहीं पता था कि जिनके साथ वो रहने के लिए आया था उनके नाम क्या है। जीजा जी आप कहाँ हो, आप मिल क्यों नहीं रहे? दिदिया और दादी आपका कितनी देर से इंतजार कर रही है। उसको रिया घुड़की याद आ जाती तो कहने लगता, साहब आप कहाँ खो गए, मेम साहब और दादी कितना परेशान है। जीजा जी, साहब, जीजा जी, बस यही पुकारता जा रहा था। अब उसको ये कौन बताए कि जिनको वो पुकार रहा है वो लोग नहीं खोए, खो तो तू खुद गया है। माताजी और राजीव रात भर नहीं सो पा रहे थे, रह रहकर उनके दिमाग में ठुल्ला घूम रहा था। नींद तो रिया को भी नहीं आ रही थी, पर उसको नींद न आने कारण उसकी जीत की खुशी थी। रात के ढाई बज गए। कहते हैं मुंबई दिन रात जगती है, पर आज की रात मुंबई भी सो रही थी। ठुल्ला की पुकार किसी ने न सुनी। वो भीगता जा रहा था, उसके होठ भी सफेद पड़ गए। भीगते भीगते फिर भी एक ही रट लगी थी, जीजा जी मिल जाओ, दिदिया हमको बहुत मारेगी, कहेगी तेरे कपड़ों की वजह से वो न जाने कहाँ चले गए। बस स्टॉप की छाया में थक हार के बैठ गया। कपड़ों से पानी टपक कर उसके जूतों में आ रहा था जो पहले से ही पानी से भरे थे। उन्हीं गीले कपड़ों में उसको नींद आ गई। बरसात से बचने के लिए स्ट्रीट डॉग भी बस स्टॉप पर बनी लोहे की कुर्सियों के नीचे दुबके हुए थे। सुबह कब हो गई कुछ पता ही नहीं चला। ठुल्ला अभी भी गीले कपड़ों में बेसुध पड़ा था। सुबह के आठ बज चुके थे। बरसात रुक गई थी। मुंबई एक बार फिर जाग गई। बस स्टॉप पर ठुल्ला को काफी लोगों ने घेर रखा था। कोई कहता बेहोश है, कोई कहता शरीर का खून सूख गया है, तभी तो होठ सफेद और चेहरा पीला पड़ गया है। जितने लोग उतनी बातें कर रहे थे। तभी उस भीड़ में एक छह फुट का लंबा चौड़ा आदमी भीड़ को चीरते हुए ठुल्ला के करीब पहुंचा। उसकी नज़र ठुल्ला पर जैसे ही पड़ी, उसने जल्दी से ठुल्ला की गर्दन को अपनी जांघों पर रखकर उसके मुंह को हिलाने लगा। ठुल्ला ठुल्ले ओ ठुल्ले उठ, क्या हुआ तुझे, अरे उठता क्यों नहीं? ठुल्ला का पूरा शरीर ठंडे पानी और गीले कपड़ों की वजह से अकड़ गया था, पूरा बदन ठंडा पड़ा था। उस आदमी ने ठुल्ला की हथेलियों को रगड़ना शुरू कर दिया। भीड़ के लोगों ने उससे पूछा, कौन है ये? उस आदमी ने कहा, मैं जिस अपार्टमेंट में ड्यूटी करता है ये उसी बिल्डिंग के एक साहब ये नौकर है, कल रात से गायब है ये, उधर इसका मालिक बहुत परेशान है। उस आदमी ने अपनी जेब से मोबाइल निकाला और अपने साथी को फोन किया। हेलो जोगिंदर, में धनपत बात करता है, वो अपुन का ठुल्ला मिल गया पन वो बेहोश आहे, तू इसका मालिक को जल्दी इंटरकॉम करके बोल इधर गाड़ी लेकर जल्दी आने का। जोगिंदर गार्ड ने कहा। धनपत गार्ड से कहा, पन किधर है रे, मैं साहिब को क्या बोलूं कि तू और ठुल्ला किधर है? धनपत बोला, मैं दहीसर बस स्टॉप पे है। जोगिंदर ने इंटरकॉम से राजीव को खबर करी, वो साहिब मैं नीचे से जोगिंदर बात करता, आप जल्दी नीचे आने का, वो अपुन का ठुल्ला मिल गया दहीसर बस स्टॉप पर रात का ड्यूटी वाला गार्ड धनपत उधरी है, साहब आप जल्दी आने का। इतना कहकर गार्ड ने फोन रख दिया। मम्मी मम्मी, अरे वो मिल गया। माताजी कुछ कहती उससे पहले ही गाड़ी की चाबी ली और लिफ्ट की ओर बढ़ गया।